हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं nariyal ki mithai। तो ये मिठाई आप फ्रेंड्स पाँच मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए हम recipe को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ गैस पे पैन रख दिया है। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी। आप चाहे इसमें घी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे दो कटोरी नारियल का पाउडर। तो आपको जितनी मिठाई बनानी है उसी हिसाब से आप नारियल का पाउडर ले लीजिएगा और एक कटोरी से आप नाप लीजिएगा। और बस इसे हमें डेढ़ से दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे रोस्ट करना है, भूनना है इसे हमें। तो डेढ़ से दो मिनट ही हमें भूनना है और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो रखिएगा। हाई फ्लेम पे आप इसे या मीडियम फ्लेम पे आप इसे मत भूनिएगा, नहीं तो ये नारियल का पाउडर जलने लगता है बहुत जल्दी से। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए आप इसे दो मिनट के लिए भून लीजिएगा। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा और खुशबू सौंधी सौंधी आने लगी। तो बस इतना ही नारियल का पाउडर आप भून लीजिएगा। और देखिए दो मिनट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी दूध। तो अभी मैंने इसमें एक कटोरी दूध डाला है। फिर बाद में जैसे कम लगेगा तो फिर हम आधा कटोरी दूध डालेंगे। तो अच्छे से पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा ये मिक्सचर अभी ड्राई है तो आधा कटोरी हम इसमें दूध और डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और दूध के साथ हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेना है। तो गैस का फ्लेम आप इस वक्त मीडियम टू लो कर सकते हैं। तो हमें इसे डेढ़ मिनट के लिए पका लेना है ताकि मिक्सचर थोड़ा पक भी जाए और ड्राई भी हो जाए। तो डेढ़ मिनट में ये बिल्कुल अच्छे से हो जाता है। तो इस तरीके से आप नारियल का पाउडर पका लीजिएगा। और देखिए दो मिनट हो चुका है। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी मैं यहाँ आधा कप डाल रही हूँ। आप अपने मीठेपन के हिसाब से चीनी ऐड कर सकते हैं कि आपको ये मिठाई कितना मीठा बनाना है, तो आप उसी हिसाब से चीनी ऐड कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ कुल मिलाकर आधा कप मैंने चीनी डाल दिया है। और चीनी जैसे ही आप मिक्स करेंगे तो ये थोड़ा चीनी मेल्ट होने लगेगा, तो ये मिक्सचर थोड़ा फिर से ढीला हो जाएगा। तो बस इसे हमें फिर से ड्राई कर लेना है, पका लेना है इसे हमें। तो एक से डेढ़ मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो जाता है। तो बस जैसे ही ये मिक्सचर ड्राई हो जाएगा फिर इसमें हम ऐड करेंगे दूध का पाउडर। तो मिल्क पाउडर मैंने यहाँ एक कटोरी लिया है, तो सारा हम डाल देंगे और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि इसमें लम्स या गुठलियाँ ना हो। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए इसे हमें एक मिनट के लिए बस इसे हमें पका लेना है। तो इस वक्त आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा। तो nariyal ke laddu तो आपने कई बार बनाए होंगे फ्रेंड्स, कई बार खाए होंगे, लेकिन एक बार आप इस तरीके से nariyal ki mithai ज़रूर बनाइएगा, आपको टेस्ट में बिल्कुल फ़र्क पता चलेगा। तो ये आपको बहुत ही पसंद आएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है ये नारियल का लड्डू। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। तो बस अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा हो जाने देंगे ताकि इसका हम लड्डू या फिर अलग डिज़ाइन हम एक बना सकें। तो देखिए मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है काफ़ी अच्छे से। हल्का हल्का भी ये थोड़ा गर्म है तो थोड़ा सा मिक्सचर हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और फिलहाल इसे साइड में रखते हैं। और इसमें हम डालेंगे बिल्कुल 1 ड्रॉप जितना फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से मिठाई बनाना चाहते हैं तो, तो आप ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और बस इसी तरीके से नॉर्मल आप नारियल के लड्डू बना सकते हैं। तो देखिए मैंने मिक्स कर लिया है इस तरीके से। इसकी हम फिलिंग करेंगे फ्रेंड्स। तो अब हम मिक्सचर लेंगे थोड़ा सा, जो हमने मिक्सचर तैयार किया था नारियल का। तो इस तरीके से हम अंगूठे से थोड़ा सा इसमें होल कर लेंगे देखिए, और थोड़ा सा पोर्शन इसमें हम लेंगे ऑरेंज वाला, और इसमें हम इस तरीके से इसे बिल्कुल कवर कर देंगे। जैसे आप स्टफिंग भरते हैं तो बिल्कुल उसी तरीके से हमें भर लेना है। तो देखिए हम इस तरीके से गोल कर लेंगे। तो मैं एक गोल लड्डू बना रही हूँ और बस इसे नारियल के पाउडर में हम इस तरीके से कोट कर लेंगे देखिए। और ये हमारा पहला मिठाई बनकर तैयार हो गया है। तो फ़िलहाल इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं। मैं आपको एक दूसरा भी बनाकर दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। तो अभी मैं इसे थोड़ा लंबे शेप में बना रही हूँ। थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे ऑरेंज वाली और इस तरीके से हम कवर कर देंगे, बिल्कुल स्टफिंग भर देंगे। और थोड़ा सा मैंने इसे लंबे वाले शेप में बनाया है, तो आपको जैसा इजी लगे उस तरीके से मिठाई आप बना लीजिएगा। तो आप अपनी सुविधा अनुसार आपके जैसा भी डिज़ाइन आपको आता हो फ्रेंड्स आप मिठाई का बना लीजिएगा। और इसे भी हम नारियल के पाउडर में कोट कर लेते हैं, चारों तरफ से अच्छे से कोट कर लेंगे। और देखिए दूसरा मिठाई भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरीके से मैंने सारा मिठाई बनाकर तैयार कर लिया है। देखिए मैंने ज़्यादातर मैंने लंबे शेप में मिठाई बनाई है, 3 से 4 मैंने गोल वाली शेप में बनाई थी। तो चलिए मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखा देती हूँ कि ये मिठाई हमारी कैसी बनी है, इसके अंदर की स्टफिंग कैसे देखने में लग रही है। देखिए फ्रेंड्स, और ये लीजिए nariyal ki mithai बनकर तैयार हो गया है। देखिए इसकी स्टफिंग देखिए कितनी अमेजिंग लग रही है फ्रेंड्स, ये देखने में कितना प्यारा लग रहा है nariyal ki mithai. तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। देखिए इसकी स्टफिंग देखिए, देखिए बिल्कुल अलग लुक ये मिठाई का दे रहा है। नारियल की मिठाई तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप इस तरीके से नारियल की मिठाई ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही पसंद आएगा। अभी फेस्टिवल भी स्टार्ट हो चुका है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.